हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम तो माई योट्यूब चैनल, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं चेंज इन दे अवेलिबल्टी आफ रिसोर्सेज, मीन्स हमारे पास जो भी आईज हैं, हमारे पास जो सलूशन वैल्यूज हैं, इनको अगर हम चेंज करेंगे, तो अप्टिमल सलूशन पे क्या फरक पड़ेगा, उसको हम डिस्कस करनेगे, पिछली वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, चेंज इन अबजेक्टिव फंक्शन को उप्शन, जब हमारे पास अबजेक्टिव फंक्शन में जो को उप्शन होते हैं, उनमें में आप मुझे पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में में मेरा वाट्सेप नंबर भी और एमेल दी हुई है, आप वहां से देखकर पूछ सकते हो, मेरे पास जो एक्जेम्पल है, वह है maximum z is equal to 4x1 plus 6x2 plus 2x3, और जो constants हैं, वह है x1 plus x2 plus x3 less than or equal to 3, और x1 plus x4 plus 7x3 less than or equal to 9, x1, x2, x से सारे greater than 0 है, अब हमने क्या करना है, सबसे पहले तो हम इसका optimal solution निकालेंगे, उसके बाद जो पहला पार्ट है, वो क्या बोलता है, discuss the effect of discrete change in the availability of resources from 3, 9 to 9, 6, अगर हम जो availability of resources हैं, हमारे पास जो resources हैं, इनको हम resources कहते हैं, जो resources हमारे पास हैं, 3 और 9, first resources है 3, second resource है 9, अगर इनको हम change करेंगे 9 और 6 में, आप बताओ भई, optimal solution पे क्या फरक पड़ेगा, ओके, दूसरा चीज़ यह है, which resources should be increased or decreased, हमारे पास resources हैं, 3 और 9, इन दोनों में से किस resources को increase किया जाए, या decrease किया जाए, in order to get the best marginal increase in the value of objective function, जिसकी वज़े से हमारे पास जो marginal increase है, और आल जो increase है, additional increase जो है, value में, objective function में सबसे best किस से मिले, यह दो पास हमने discuss करने हैं, तो friends, सबसे पहले मेरे पास जो यह constants हैं, इनको मैं convert करता हूँ standard form में, इनको standard form में convert कैसे करूँगा, यहाँ पे slack variable इसको भी add करूँगा, यहाँ भी हमें slack variable की जरुते इनको add करूँगा, तो मैंने नीचे लिखा हुआ है, the given linear programming problem in its standard form can be stated है, इसको मैंने standard form में लिखा है, 4x1 plus 6x2 plus 2x3 plus 0s1 plus 0s2, यह मैंने दो slack variable add किये हैं, उसके बाद, इस problem को मैंने simplex method से solve किया हुआ है, जैसे डूसरे question आप simplex method में solve करते हो, वैसे ही इसको भी simplex method से solve करना है, मैंने direct इसका table लिखा हुआ है, जो last solution table है, उसको लिखा हुआ है, क्योंकि simplex table मैंने अल्रेडी discuss किया हुआ है, इसलिए वीडियो में, अगर आपको कहीं भी problem हो simplex method में, आप वहाँ से देख सकते हो, तो जब मैंने simplex method apply किया, तो last पर जो मेरे पास solution आया, वो ये वाला table आया, ठेक है friends, इसमें मेरे पास जो x1 है वो 1 है, और x2 मेरे पास 2 है, और cj-zj जो मेरे पास है, 00-6-10 by 3-2 by 3, अब यहाँ पर क्या है, अब यहाँ पर क्या है, आल जो cj-zj less than 0 है, तो मेरे पास solution optimal है, उसके बाद x1 भी positive है, x2 भी positive है, means non negative दोनों के दोनों है, तो मेरे पास feasible भी है और optimal भी है, अब हमारे पास है first part, first part में क्या करना है, जो resources है, उसको convert करना है 3-9 से 9-6 तक, तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, if the new values of the right-hand side constant in the constants are 6-9, अब 3-9 की जगाबे मैं 6-9 लिखता हूँ, ठीक है, then the new values of the basic variable becomes, अब new value जो basic variable की वो क्या बनेगी, x1, x2, जो मेरे पास basic variable है, x1, x2, उसके बार, b inverse, b inverse आपने dual simplex method में पढ़ा है, उसमें क्या होता है, कि इस वकद जो मेरे पास b inverse है, वो क्या होगा, वो जो slake variable add किये है मैंने, उनकी जो value table में होगी, बस वही इसमें पूट करना है, तो मेरे पास जो slake variable है, वो है, s1 और s2, okay, इनकी value जो मेरे पास है, 4 by 3, तो मैंने लिखा 4 by 3, minus 1 by 3, minus 1 by 3, minus 1 by 3, और 1 by 3, okay, यह value यहां पर लिखी मैंने, उसके बाद, मैंने जो change किया, पहरे मेरे पास क्या था, 3, 9, अब मेरे पास है 6, 9, तो मैंने उसकी जगह पे 6, 9 यहां पर लिखा, ठीक है, इन दोनों को solve किया, मेरे पास result आया, वो 10 और minus 1 आया, ठीक है friends, अब मैं x, x1 जो मेरे पास आया, वो 10 आया, और x2 मेरे पास आया, minus 1, okay, अब मैं इन दोनों values को table गंदर put करता हूँ, जैसे ओपर वाला table है, same, वैसे के वैसे नीचे उतारना है, बिल्कुल same, सिरफ changes जो है, वो यहां पर और यहां पर होगी, okay, x1 की जगह पर 1, 2 नहीं, बलकि जो यहां पर value आई है, x1 की जगह पर 10, और x2 की जगह पर minus 1, बस वो ही write down करनी है, तो मैंने लिखा है, x1 की जगह पर 10, और x2 की जगह पर minus 1, अब friends देखिए, इस वोकाद cj minus zj, वो ही है, जैसे ओपर था, सारे less than 0 है, solution optimal है, लेकिन, जो solution values है, 10 और minus 1, इन दोनों में से एक negative है, इसका मतलब हमारा solution इस वोकाद क्या है, वो infeasible है, ठीक, अब infeasibility को remove करने के लिए, हम use करते हैं, dual simplex method, तो मैंने यहाँ पर लिखा है, since the values of x2 is negative, the optimal solution becomes infeasible, ओके, to remove the infeasibility, we use dual simplex method, अब हम क्या करेंगे, dual simplex method, apply करेंगे, dual simplex भी मैंने friends upload की है वीडियो, अगर आप अच्छी से पढ़ना चाहते हो, तो आप वहाँ से देख सकते हो, अब हमारे पास देखिए, इन दो में से negative 2, जो row है वो एकी है, इसका मतलब ये row जो हमारे पास क्या होगी, की row होगी, ओके, तो ये हमारे पास होगी, की row, अब हमने select करना है, की column, की column के लिए formula ये होता है, cj minus zj upon yrj, और yrj हमेशे क्या होने चाहिए, less than 0, ठीके, अब cj minus zj, यहाँ से हम choose करेंगे, लेकिन yrj हमेशे negative choose करना है, तो इस row में negative a की है, वो है, minus 1 by 3, इसका मतलब, सिरफ ये divided by ये होगा, और ये ही column हमारे पास enter होगा, क्योंकि a की है, तो हमारे पास और कोई choice है यह नहीं, तो मैंने ये लिखा है, तो s1 column enter हो गया, ठीके, s1 जो basic variable s1 वो enter होगा basis में, और हमारे पास जो key element आएगा, वो आएगा, minus 3 by 1 by 3, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको solve करेंगे, अब यहाँ पर हमारे पास 1 चाहिए, उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम divide करेंगे, sorry, multiply करेंगे, minus 3 के साथ, जब हम इसको minus 3 के साथ multiply करेंगे, तो friends, यहाँ पर जब मैं minus 3 से multiply करेंगे, तो यहाँ पर क्या बनेगा, 3, यहाँ पर 0, यहाँ पर minus 3, यहाँ पर 3, 2, 6, minus 6, यहाँ बनेगा 1, और यहाँ बनेगा minus 1, ओके, अब यहाँ पर हमें चाहिए, 0, तो इधर 0 बनाने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं 1 को multiply करूंगा, 4 by 3 से, और फिर इस row में से, इस row को निकालूंगा, subtract करूंगा, ठीक है, तो सबसे पहले जब इसको मैं करता हूं, 4 by 3, 10 minus 3 multiply by 4 by 3, तो 3 और 3 cancel हो जाएगा, 10 minus 4 बनेगा, मेरे पास आएगा 6, ठीक है friends, इसी तरह यह भी करना है, इस तरह यह भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भ method का जो table है, वो यहाँ पर आ गया, इस वकत मेरे पास जो solution है, वो दोनों के दोनों positive हैं, और cj minus zj negative हैं, ठीक है, इसका मतलब, solution इस वकत क्या होगा, optimal भी होगा, और feasible भी होगा, ओके friends, तो यह हो गया हमारे पास deal simplex method, अब next हमने क्या करना है, अब देखे, जब भी हमारे पास, जो solution values हैं, उनके अंतर क्या होगा, slake variable होगा, क्या होगा, slake variable होगा, तो हम क्या करते हैं, हम जो है, जो range होता है, वर्येशन का, जो range होता है, change, जो variation होई है, जो solution में change होती है, उसको हम कैसेわか साफ़ करते हैं, उसके लिए हम दो चीम करते हैं, एक तो lower limit निचा थे, अब lower limit निकालने का formula क्या है? lower limit निकालने का formula ये है, original value, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, original value minus solution value of slake variable, sv लिखता हूँ मैं, slake variable, अब देखिए, original value हमारे पास क्या है? original value हमारे पास है, s1 जो है, दूसरी में है, तो यहाँ पे दूसरी 9 है, original value हमारे पास है 9, तो मैं लिखता हूँ 9 minus, solution of values of slake variable, अब slake variable की जो value है, वो है 3, तो मैंने लेका 9 minus 3, आए मेरे पास 6, और उसके बाद, जब भी हमारे पास lake variable, जो है, basis में हो, तो upper limit infinity होती है, क्या होती है upper limit? हमेशा infinity ही होती है, तो friends, यह हो गए हमारे पास पहला part, कि जब हम, जो solution values हैं, जो हमारे पास resources हैं, उनको अगर हम change करेंगे, 6, 9 में, 3, 9 से लेके, उनको हम change करेंगे, 6, 9 में, तो हमारे पास जो value आएगी, उस वकद यह आएगी, ओके friends, अब हम second part की तरह भढ़ते हैं, which resources should be increased or decreased, अब कौन सा resources हमें increase करना है, या decrease करना है, जिससे हम क्या करेंगे, best marginal increase in the value of objective function, जिससे हमें best marginal value मिले objective function की, ओके, तो friends, हम दूसरा table लेते हैं, last वाला भी नहीं लेना है, पहला भी नहीं लेना है, दूसरा वाला table हम लेते हैं, जहांपे हमारे पास negative values आई थी, यहांपे वह वाला table हमने लिया, अब किस table में, c4 minus z4, मतलब c4 minus z4, हमारे पास है minus 10 by 3, और c5, मतलब जो slake variable का जो यहांपे, cj minus zj हैं, तो इसका है minus 2 by 3, हम इन दोनों की, जो negative value हैं, वो ignore करेंगा और positive लिखेंगे, 10 by 3 और 2 by 3, ठीक है, corresponding to S1 and S1 column, represent the shadow price, हमारे पास क्या represent करेंगे, shadow price, आप resources 1 and resources 2, किसकी shadow price represent करेंगे, resource 1 की, और resource 2 की, the increased amount of resources 1 and 2, will increase the value of objective function, z by 10 by 3 and 2 by 3 respectively, और हमारे पास, जब भी हम, resource 1 को, यह resource 2 को, मतलब 3, 9, जो हमारे पास resource हैं, जो objective function की, sorry, हाँ, जो हमारे पास B की values हैं, उनमें जब भी हम increase करेंगे, जो objective function है, यह तो मतलब 10 by 3, और 2 by 3 increase हो जाएगा, ओके फ्रेंट्स, now in order to know how much these resources में increase, अब हम यह जानेंगे, कि कितना resources increase हो सकते हैं, कितने तक यह resources increase हो सकते हैं, उसके लिए जानने का process क्या है, ओके, let us discuss, सबसे पहले मैं discuss करता हूँ, let del be the increase in the first resources, पहले resources को लेते हैं, और उसके अंदर हम increase करते हैं, ठीक है, अब formula मेरे पास क्या है, वो है xb is equal to b inverse into b, ठीक है friends, b inverse क्या हो हो है मेरे पास, slake variable के जो, नीचे जो values दी हुए है table में दे, ठीक है friends, तो यहाँ पर देखिए 4 minus 1 by 3, minus 1 by 3 और 1 by 3 ठीक है friends, तो यही मैंने लिखा है 4 by 3, minus 1 by 3, minus 1 by 3 और 1 by 3 ठीक, और मेरे पास जो resources है, वो मेरे पास क्या है, यह देखिए यह पर है 3 और 9, तो इन दोनों को लिखना है मैंने, मैंने लिखा 3 और 9 ठीक है friends, और second resource को बढ़ा रहे हैंगे, तो क्या increase रहेगा, कितना तक बढ़ेगा, ठीक है, तो जब इसको मैं solute करता हूँ, मेरे पास आता है, 1 plus 4 by 3 डेल बी 1, और second में आता है, 2 minus 1 by 3 डेल बी 2, sorry, B1, greater than or equal to 0, अब मैं पहले को लेता हूँ, greater than 0 पहले, तो जब मैं इसको लेता हूँ, तो मेरे पास आएगा, डेल बी 1 is greater than or equal to minus 3 by 4, ओके, फिर मैं दूसरी को भी लेता हूँ, तो क्या आएगा, 2 minus 1 by 3, डेल बी 1 greater than 0, और डेल बी 1 is equal to, इसको मैं solute करता हूँ, 6, ठीक है friends, अब मैं क्या करता हूँ, इन equalities को मैं एकठा लिखता हूँ, देखिए, यहाँ पर क्या है, डेल बी 1 greater than है, minus 3 से, तो मैंने लेखा minus 3 से, minus 3 छोटा है, डेल बी 1 से, फिर यह छोटा है, 6 है, तो मैंने यहाँ पर लेखा, उके, उसके बाद, डेल को हटाने के लिए, बी 1 की जो value है, वो है 3, क्योंकि पहला 3 है, दूसरा 9 है, तो, यहाँ पर देखिए, यह वाला मैं कर रहा हूँ, डिसकस बोल रहा हूँ, 3 और 9, ठीक है, तो, मैं जो है, 3 को both side plus करूँगा, तो मैंने यहाँ पर 3 प्लस किया, यहाँ पर भी 3 प्लस किया, ठीक है, मेरे पास आया 9 by 4 और 9, यह हमारे पास होगा, 1st resources में, जब हमने change किया, 1st resource में, तो मेरे पास जो B1 की जो value है, वो कहां से कहां तक change होने लगी, मतलब 9 by 4 से 9 तक, यह हो गया एक, अब इसी जी तरह, Sam, हम second resources में change करते हैं, मैंने लिखा, let del B2 be the increase in the second resource, ठीक है, Sam, वैसे ही पकड़ा, मैंने वैसी values, और सिरफ 9 plus del B2 किया, इसको swallow किया, मैंने, जिस तरह ओपर मैं किया, ऐसे इसको भी करना है, मैंने मैंने directly लिखा हुआ, यहाँ पे, इसकी जो value रहेगी, वो आएगी minus 6 से लेके, ऐसे तरह, 3 तरह, ओके, फिर, del की value मैंने डाली, तो मेरे पास आया 3 से लेके, 12 तक, ओके, यह होगया second resources की, यह होगया first resources की, ओके, value of first resources can be increased, 3 units to maximum of 9 units, 3 units से लेके, क्योंकि मेरे पास 3 से मैंने लिया था, तो 3 units से ले या था मैंने, तो 3 से लेके, कहां तक increase किया जा सकता है, 9 units तक, ओके, यह होगया first resources की, ठीके, similarly, इसी तरह, can be increased from 3 units to maximum unit of 9, and second resources can be increased from 9 units to a maximum limit of 12 units, ओके, इसी तरह, second resources जो था, मैंने लिया था 9, और 9 से कितना लिया मैंने, last जो maximum value आई इसकी, वो 12 थी, ठीके friends, तो यह होगया हमारे पास change, तो जो best marginal values आएंगी, वो कैसे आएंगी, वो इनको लेके, मतलब जो B1 की जो maximum values है, वो यह आ गई, तो friends, यह थी change in the availability of resources, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, तो please, मेरे चैनल को subscribe कीजिए, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा share कीजिए, thanks for watching,